नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Multimedia Guruji यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है Sunil Kumar और आज हम टेस्ट करने जा रहे हैं 3D Max के अंदर Extended Primitives में अवेलेबल ऑब्जेक्ट्स को। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और ओपन करते हैं 3D Max 2014। दोस्तों 3D Max में स्टैंडर्ड प्रिमिटिव्स के अंदर अवेलेबल ऑब्जेक्ट्स हम चेक कर चुके थे अपनी प्रीवियस वीडियोस के अंदर। Extended Primitives के अंदर कुछ मिलते जुलते और कुछ डिफरेंट ऑब्जेक्ट अवेलेबल हैं, लेकिन इसके अंदर हमें मोर कस्टमाइजेशन मिलती है ऑब्जेक्ट को अलग अलग टाइप से यूज करने के लिए। तो देखते हैं कि ये ऑप्शन हमें कहाँ पे मिलेगा। इसके लिए या तो हम जा सकते हैं क्रिएट मेन्यू में Extended Primitives के अंदर, इसके अंदर आपको ये सभी ऑब्जेक्ट्स मिल जाएंगे, और या फिर आप कमांड पैनल के अंदर Extended Primitives में यहाँ पर इन ऑब्जेक्ट्स को देख सकते हो। सो फर्स्ट इसके अंदर आता है हाइड्रा। इसे टॉप पर पहले हम क्रिएट करते हैं, then इसके बाद हमारे ये ऑब्जेक्ट कंप्लीट हो जाता है, यानी कि स्पेयर की तरह ही इसमें सिर्फ एक क्लिक का ऑप्शन है। अब ये हाइड्रा कुछ इस टाइप का ऑप्शन दिखाई दे रहा है जो कि मिलता जुलता है हमारे पिरामिड से। यहाँ पे और कस्टमाइजेशन अगर इसकी देखें तो फर्स्ट इसके अंदर आता है टेट्रा, सेकंड इसमें क्यूब या ऑक्टा जो कुछ इस टाइप का ऑब्जेक्ट बनाता है, थर्ड इसके अंदर आता है डोडेक या इकॉस, कुछ इस टाइप का ऑब्जेक्ट है, और फोर्थ इसके अंदर आता है स्टार जो इस टाइप का ऑब्जेक्ट बना रहा है। ये हमारा स्टार वन है। इसके अलावा स्टार टू पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस टाइप का ऑब्जेक्ट हमारा ये दिखाई देगा। Then इसके बाद आता है P और Q parameter, जिसे फैमिली पैरामीटर का नाम यहाँ पर दिया गया है। इसके अंदर फर्स्ट पैरामीटर अगर मैं इंक्रीज कर रहा हूँ तो आप देखोगे कि बीच में जो स्टार बना हुआ है वो साइज इंक्रीज और डिक्रीज हो रहा है इस ऑप्शंस के थ्रू। और दूसरा इसमें आता है Q, Q के थ्रू इसमें स्ट्रेंथ क्रिएट हो रही है इस स्टार के अंदर, यानी कि ये जो पांचों एजेस थे, पांचों एजेस के अंदर इसमें डेप्थ क्रिएट हो रही है। अब नेक्स्ट इसके अंदर आ रहा है पी क्यू आर अमाउंट, जो कि एक्सेस स्केलिंग के लिए दिखाया जा रहा है। इसमें अगर मैं इंक्रीज करूं तो ये पी, पी से कुछ इस टाइप के इसमें कांटे निकल चुके हैं। अब अगर Q की अमाउंट को चेक करें, पहले मैं P को 100 कर देता हूं वापस से। Q में चेंजेस देखते हैं। Q में एक एडिशनली सेगमेंट इसके अंदर ऐड हो चुका है जिसको हम स्केल कर पा रहे हैं। तो ये आपने आउटसाइड रखना है या इनसाइड रखना है वो आप पे डिपेंड करता है। Then इसके अलावा आता है आर। आर के थ्रू जो हमारा स्टार था उस स्टार के मिडल में एजेस इसमें क्रिएट हो चुके हैं और ये एक डिफरेंट शेप क्रिएट कर रहा है। तो इस टाइप की कस्टमाइजेशन इस ऑब्जेक्ट के अंदर अवेलेबल है। तो फिलहाल इसे मैं 100 ही रहने देता हूँ और चलते हैं इसमें नीचे और ऑप्शंस पर। वर्टिसेस इसके अंदर बेसिक है। उसके बाद अगर मैं इसे सेंटर करूं तो यहाँ पे सेंटर में कोई डिफरेंस नहीं आ रहा। सेंटर और साइड्स दोनों पे क्लिक करेंगे तभी कोई ऑप्शन इसके अंदर नहीं शो कर रहा। नेक्स्ट इसके बाद इसमें रेडियस है जिसके थ्रू हम साइज इंक्रीज और डिक्रीज कर पा रहे हैं, लेकिन इसमें कुछ ना कुछ तो चेंजेस होने चाहिए थे। फॉर एग्जांपल ये जो पैरामीटर है मैं इसको चेंज करके देखता हूँ। ये फर्स्ट पी का पैरामीटर मैंने चेंज करा, ओके, तो इन पैरामीटर्स के अंदर ये सेटिंग चेंज हो रही है। फिलहाल जैसे मैं एक को फोकस करके दिखा रहा हूँ, यहाँ पर सेंटर हमारा सिलेक्टेड है। बेसिक पर अगर मैं क्लिक करूंगा तो तब भी ये ऑब्जेक्ट हमारा ऐसा ही दिखाई दे रहा है, लेकिन अगर मैं इसे सेंटर और साइड्स पे क्लिक करूंगा तो इसके अंदर एक एडिशनली सेगमेंट क्रिएट हो जाएगा। तो ये हमारी मॉडिफिकेशन के अंदर इस्तेमाल हो सकता है। तो इसको हम डिलीट कर देते हैं और चलते हैं अपने नेक्स्ट ऑब्जेक्ट पर। सेकेंड ऑब्जेक्ट है जिसका नाम है टॉरस नॉट. टॉरस आपको याद होगा स्टैंडर्ड प्रिमिटिव्स के अंदर हमने यूज करा था, तो ये टॉरस नॉट क्रिएट हो चुका है। और उसके बाद सेकंड जब हम क्लिक छोड़ के इसे ड्रैग कर रहे हैं तो इसकी डेप्थ क्रिएट हो रही है। अब इसके अंदर अगर हम चेंजेस देखना चाहें, अगर मैं सर्कल पे क्लिक करूंगा तो ये नॉर्मल सर्कल यानी कि टॉरस शेप बन जाएगी, और नॉट पे क्लिक करेंगे तो कुछ इस टाइप का ऑप्शन इसमें क्रिएट हो गया। नेक्स्ट इसके अंदर रेडियस आती है जो कि इसका साइज इंक्रीज करने में हेल्प करती है। देन इसके बाद सेगमेंट आते हैं जो कि इसकी डिटेलिंग में वर्क करेंगे। मिनिमम आप इसके अंदर फोर अमाउंट तक दे सकते हो और मैक्सिमम जितनी आपने डिटेलिंग देनी हो आप उतना इंक्रीज कर सकते हो। नेक्स्ट इसमें आता है पी अमाउंट जो टू और थ्री है क्यू के अंदर। अब अगर इसे मैं चेंज करूं तो यहाँ पे टू पॉइंट टू फाइव दिया और जो इसका स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट था वो डिफरेंट हो चुका है। तो इसके अंदर मैं बताता हूं कि ये कस्टमाइजेशन किस तरीके से होती है। फॉर एग्जाम्पल अगर हम P के अमाउंट इसमें थ्री रखेंगे और Q के अमाउंट भी थ्री रखेंगे तो ये एक रिंग क्रिएट कर देगा। अगर मैं P को फोर और Q को थ्री रहने देता हूं तो ये एक डिफरेंट शेप क्रिएट करेगा, और अगर मैं इसे फाइव कर दूंगा तो इसके अंदर और डिफरेंट शेप, सिक्स, सिक्स में भी डिफरेंट शेप। तो मोस्टली इसके अंदर आपने किस चीज का ध्यान रखना है कि इस टाइप के अगर आप डिफरेंट शेप या डिफरेंट ऑब्जेक्ट भी बना रहे हो तो इसमें P और Q के अंदर जो अमाउंट है वो कभी भी पॉइंट के अंदर नहीं होनी चाहिए, हमेशा वो वन टू थ्री फोर के सीक्वेंस में या न्यूमेरिक के अंदर शो करेंगे। तो इसी टाइप का सीक्वेंस आपने कंटिन्यू रखना है। नेक्स्ट इसके अंदर क्रॉस सेक्शन आ रहा है। क्रॉस सेक्शन में देखते हैं क्या होगा। फर्स्ट इसकी रेडियस आ रही है जो कि इसकी डेप्थ को क्रिएट करेगा। सेकंड इसके अंदर आ रहा है साइड्स, साइड सेगमेंट इंक्रीज और डिक्रीज करने का इसमें ऑप्शन है। देन इसके बाद आ रहा है इसमें इसेंट्रिसिटी। इसेंट्रिसिटी को अगर मैं इंक्रीज कर रहा हूं तो आप यहाँ पे देख पाओगे कि वो सिलेंड्रिकल शेप स्क्वैश या स्क्यू हो रही है। देन इसके बाद नेक्स्ट आता है इसके अंदर ट्विस्ट। फिलहाल तो मैं एक ट्विस्ट डाल के देखा मैंने इसके अंदर, तो ट्विस्ट इसके अंदर ज्यादा तो नहीं देंगे, थ्री या फोर या फाइव, जैसे जैसे हम ट्विस्ट नंबर वाइज इसमें करेंगे तो कुछ इस टाइप का इफेक्ट दिखाई दे रहा है। यानी कि जो ऑब्जेक्ट नॉर्मली बेंड हो रहा था अब वो ट्विस्ट होते होते वापस से कनेक्ट हो रहा है। अब नेक्स्ट इसके अंदर आएगा लम्प्स। लम्प्स को अगर हम इंक्रीज या डिक्रीज करते हैं तो क्या डिफरेंस पड़ेगा इसमें? अभी कोई डिफरेंसेस यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा है। फिलहाल तो मैं इसके अमाउंट 50 रखता हूँ। शायद नीचे जो लम्प्स हाइट और ऑफसेट दिया गया है इससे कुछ चेंजेस होंगे। ओके, तो ये कुछ चेंजेस हो रहे हैं, लेकिन इसके लिए फर्स्ट जो ट्विस्ट ऑप्शन है और इसेंट्रिसिटी ये मैं नॉर्मल कर देता हूँ, तो देन इसके बाद इसमें जो रेडियस दी गई है इसको मैं कम कर देता हूँ ताकि लम्स के अंदर जो हाइट है वो मैं डिफाइन कर सकूँ कि किस टाइप की बनेगी। ये लम्स की अमाउंट है, कुछ इस टाइप का डिज़ाइन हमारा बन रहा है। देन ऑफसेट की बात करें तो ओके मूवमेंट हो रही है इसके अंदर ऑफसेट के थ्रू। ओके नेक्स्ट इसके अंदर आता है स्मूथ। साइड स्मूथ करना चाहते हो या कुछ भी स्मूथ नहीं करना चाहते तो हम नन कर देंगे। देन ऑल ओवर सारे के सारे ऑब्जेक्ट स्मूथ रखने हैं तो उसके लिए ऑल पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद नीचे आ रहा है मैपिंग का ऑप्शन, जो कि अभी फिलहाल मैपिंग पर हम पहुंचे नहीं हैं तो हम इस ऑप्शन का इस्तेमाल अभी नहीं करेंगे। तो यहाँ पर हमारे इस ऑब्जेक्ट की जो कस्टमाइजेशन थी वो हो चुकी है, इसको हम डिलीट कर देते हैं। नेक्स्ट हम चलते हैं अपने फेवरेट, क्योंकि मैं जो मॉडलिंग करता हूँ चैम्फर बॉक्स का उसमें बहुत बड़ा रोल है, क्योंकि ज़्यादातर जो ज्योमेट्रिकली या आर्किटेक्ट के अंदर जो बॉक्सेस इस्तेमाल करते हैं कहीं ना कहीं उसे थोड़ा सा स्मूथ दिखाना पड़ता है, तो chamfer box by default smooth होता है। तो इसको हम क्रिएट करते हैं। ये नॉर्मली तीन स्टेप्स तो बॉक्स की तरह ही क्रिएट होएगा, लेकिन इसमें चौथा स्टेप होता है जिसके थ्रू इसके कॉर्नर राउंडेड हो जाते हैं, इसलिए इसका नाम पड़ा है चैम्फर बॉक्स। अब चैम्फर बॉक्स की प्रॉपर्टीज इसके अंदर देखें तो इसमें सिर्फ एक ऑप्शन, बॉक्स के अलावा सिर्फ एक ही ऑप्शन ऐड हो रहा है, वो है फिलेट और फिलेट सेगमेंट का। तो यहाँ पे फर्स्ट हम लेंथ चेंज कर पा रहे हैं, सेकंड इसके अंदर विड्थ चेंज होएगी और थर्ड इसके अंदर हाइट चेंज कर पा रहे हैं और फोर्थ इसमें आता है फिलेट, जिसके थ्रू हम कॉर्नर राउंड कर सकते हैं। देन इसमें फिलेट में कितने सेगमेंट डलने चाहिए वो हम यहाँ पे देते हैं। फिलेट के अंदर मिनिमम दो अमाउंट का इस्तेमाल करा जाता है और मैक्सिमम हम जितनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग देना चाहें दे सकते हैं। बट आगे आगे जैसे हम मॉडल बनाएंगे तो हमें पता चलता रहेगा कि कहाँ पर कितने सेगमेंट देने चाहिए ताकि ये प्रॉपर स्मूथ दिखाई दे ऑब्जेक्ट। तो ये ऑब्जेक्ट हमारा चैम्फर बॉक्स का कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट हम चलते हैं चैम्फर सिलेंडर के अंदर। टॉप पर ये चैम्फर सिलेंडर हमने क्रिएट करा और फिर दे दी हाइट। देन थर्ड ड्रैग के अंदर इसमें चैम्फर क्रिएट होएगा। तो प्रोस्पेक्टिव व्यू के अंदर ध्यान से देखिएगा कि इसमें प्रॉपर्टीज के अंदर क्या-क्या चेंजेस होते हैं। नॉर्मल सिलेंडर वाली तो सारी प्रॉपर्टीज इसके अंदर मिलेगी, लेकिन इसके अलावा दो ऑप्शंस और इसके अंदर ऐड हो रहे हैं। फर्स्ट तो रेडियस जो कि कॉमन सिलेंडर के अंदर होता है, सेकंड इसके अंदर आ रही है हाइट और थर्ड इसमें आ रहा है फिलेट। फिलेट नॉर्मल सिलेंडर के अंदर आपको नहीं मिलेगा, वो हम इसमें अप्लाई कर सकते हैं। देन इसके अलावा इसमें हाइट सेगमेंट है, जितनी बारी आप क्लिक करोगे उतने सेगमेंट इसमें ऐड होते रहेंगे। देन इसके अलावा फिलेट सेगमेंट है जिसके थ्रू आप इसके कॉर्नर्स को राउंड दिखा सकते हो। हाइट सेगमेंट अगर वन भी रहे तो चल जाएगा, लेकिन फिलेट सेगमेंट के थ्रू इसे प्रॉपर हम चैम्फर सिलेंडर दिखा सकते हैं। देन नेक्स्ट इसके अंदर आता है साइड्स, जो कि नॉर्मल सिलेंडर के अंदर भी आपको मिलेगा। जितने साइड्स ज्यादा होंगे उतनी इसकी सिलेंड्रिकल शेप क्लियर होती जाएगी। और इसके बाद आता है कैप सेगमेंट, जो कि टॉप के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। इसमें भी जितने सेगमेंट हम देते रहेंगे वो मॉडिफिकेशन में आगे इन फ्यूचर काम आएगा। बट हमेशा ये ध्यान रखना कि आप कोई सा भी ऑब्जेक्ट बना रहे हो, अननेसेसरी उसके अंदर कोई भी सेगमेंट नहीं होना चाहिए। जैसे कि मैंने इसमें कैप सेगमेंट दिए हैं टॉप पर। कैप सेगमेंट का यूज होना भी है या नहीं, अगर होना है तभी सेगमेंट देने जरूरी है, वरना रिक्वायरमेंट नहीं होती है इन सेगमेंट्स की। देन इसके अंदर भी स्लाइस ऑप्शन है जो हम अपने थ्रू कस्टमाइजेशन के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो कुछ इस टाइप का ऑब्जेक्ट बन गया है। अब चलते हैं नेक्स्ट ऑब्जेक्ट पर। इस ऑब्जेक्ट का नाम है ऑयल टैंक। नाम से ही आपको पता चल गया होगा कि ये दिखने वाला है ऑयल टैंक की तरह ही। तो इसमें भी सबसे पहले टॉप का बेस क्रिएट होएगा, उसके बाद हाइट जाएगी और उसके बाद थर्ड क्लिक जो है वो इसके कॉर्नर्स को राउंड करेगा। इसके अगर मैं कॉम्बिनेशन की बात करूं तो ये मिलता जुलता है सिलेंडर और स्पेयर से। फॉर एग्जाम्पल मान लो कि सेंटर में सिलेंडर है और टॉप और बॉटम के अंदर स्पेयर है, तो इसके अंदर प्रॉपर्टीज भी दोनों से मिलती जुलती होगी। जैसे कि फर्स्ट इसके अंदर रेडियस होती है, सेकंड इसके अंदर हाइट होती है और थर्ड इसके अंदर कैप हाइट आएगी। देन नेक्स्ट इसमें ओवरऑल इसको रखना है या फिर सेंटर में रखना है। सेंटर में क्या है कि इसकी जो हाइट है वो डबल जाएगी, लेकिन अगर मैं इसे ओवरऑल रखता हूं तो जितनी हाइट हमने अभी दी है उतनी हाइट इसके अंदर ज्योमेट्रिकली यूज होएगी। अब इसके बाद चलते हैं ब्लेंड के अंदर। ब्लेंड अप्लाई करेंगे तो कॉर्नर से इसके सेगमेंट्स राउंड होंगे। इसके अंदर हम साइड्स दे सकते हैं ताकि और डिटेलिंग इसके अंदर दे सकें। इसके अलावा इसमें हाइट सेगमेंट है। नेक्स्ट इसके अंदर आता है स्लाइस। स्लाइस हमने ऑन कर दिया। देन जैसे ही अमाउंट बढ़ाएंगे तो इसमें ये चेंजेस होते रहेंगे। तो ये ऑप्शन भी हमारा कंप्लीट हो चुका है। इसके अंदर भी ज़्यादा कस्टमाइजेशन अवेलेबल नहीं है। तो अभी के लिए दोस्तों इतना ही। आई होप दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट करें। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल Subscribe नहीं करा है तो Subscribe करें और प्रेस करें साथ में बने बेल आइकन को, ताकि टाइम टू टाइम होने वाले अपडेट आपके पास पहुंचे सबसे पहले। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में।